तो फाइनली ढूंढ ही लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे note making, class 12 English haryana board। और इम्पोर्टेंट जो है नोट्स, इंपॉर्टेंट तो कुछ होते नहीं है यार, कुछ भी दे देते हैं रैंडमली वो, बट हम Note Making सीखेंगे आज की इस वीडियो में, जिससे आपके 5 में से 5 नंबर आ जाएंगे। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL class। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, अगर आपको जो है class 12 english के बाकी टॉपिक्स की वीडियो देखनी है या अपकमिंग एग्जाम की वीडियो देखनी है, डिस्क्रिप्शन में पहला ही लिंक है, वहां से आप वीडियोस देख सकते हो। और अगर ये सारे क्वेश्चन, सारे टॉपिक्स वगैरह आपको लिखे हुए चाहिए तो वेबसाइट है C C L chapter dot com। इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सेक्शन से तुम सारे जो क्वेश्चंस वगैरह है सारी चीज़ें देख सकते हो। अब शुरू करते हैं Note Making को। देखो, Note Making का नाम सुन के ही डर लग जाता है। इलेवंथ में भी तुमने पता नहीं सीखी कि नहीं सीखी, इलेवंथ में भी आती है, है ना Note Making तो। अब अगर तुमने, तुम में से कुछ ने तो सीख ली होगी Note Making करना, और बहुत सारी जगह पे स्कूलों में पढ़ाते ही नहीं है भैया Note Making अपने आप बना लो, ये का, ये हाल हो रखा है भाई। देखो, Note Making कोई मुश्किल काम नहीं है, मुश्किल सब्जेक्ट नहीं है, फ्री के नंबर होते हैं 5 नंबर, ठीक है। देखो करना क्या होता है, यहाँ पे 4 नंबर तो हमको मिलते हैं नोट्स बनाने के, और एक नंबर बनता है टाइटल देने का। टाइटल देने के लिए आपको थोड़ा पैसेज को राउंड ऑफ समझना पड़ेगा, पूरा समझने, समझ में तो आता नहीं है। ये मान लो तुम्हें भी इंग्लिश नहीं आती और मुझे भी इंग्लिश नहीं आती, किसी को नहीं आती। अब उस केस में जो है हमको एक राउंड आइडिया लगाना है कि भैया पैसेज में किसकी बातें हो रही हैं, उसके रिलेटेड सा टाइटल दे दो। और आपका ऐसा नहीं होता कि टाइटल तुमने कुछ भी मतलब ऐसे वो बोलोगे कि सर हम, हमने ऐसा टाइटल डाल, डाल दिया, ये क्या गलत तो नहीं हो जाएगा, क्या एग्जामिनर जो है चेक करेगा ये टाइटल को। देखो टाइटल क्या होता है, अगर तुमने टॉपिक के रिगार्डिंग टाइटल डाल दिया, जरूरी नहीं है वही टाइटल एग्जामिनर लिख के बैठा है, एग्जामिनर क्या पता क्या लिख के बैठा है, लेकिन एक ही टॉपिक पे बहुत सारे टाइटल बनाए जा सकते हैं। तो आपको बस वही देखना है, कोई सा भी अपने हिसाब से टाइटल बना देना, नंबर फ्री का एक नंबर मिल जाएगा। 4 नंबर के लिए आपको क्या करना है, आपको जो है नोट्स बनाने हैं। अब नोट्स बनाने के लिए दो चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, एक होती है हेडिंग और एक होती है सब हेडिंग। आपको जब पेपर दिया जाएगा तो जैसा मैं आपको दिखा रहा हूँ, क्वेश्चन ऐसा नहीं आएगा जैसा दिख रहा है आपको, मतलब थोड़ा ईजी लगेगा, ठीक है। ईजी क्यों लगेगा, ये जो पैसेज है, ठीक है, ऐसा सा ही पैरा देंगे वैसे आपको, लेकिन पैसेज के बीच में बीच में एंटर मिलेंगे कहीं कहीं। लाइक हमको जो है यहाँ पे पूरा पैसेज होने के बाद यहाँ से मान लो यहाँ तक एक पैसेज था हमारा, ठीक है, इसके बाद एंटर, एंटर का मतलब है अगली लाइन से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। ऐसे करके 2-3 पैसेज देंगे वो, यानी कि कुल मिला के आपको मैं बता रहा हूँ मामला कैसे करना काम। एक पहरा, अगर 3 पहरे दे रखे हैं आपको, 3 या 4 पहरे वो देते हैं एग्जाम में कि इससे नोट्स बना के दे दो हमको, तो एक पहरे से एक हेडिंग बनानी है। कितनी? एक हेडिंग। अगर एक ही पहरा दे दिया है तो फिर तो आपको सोच समझ के बनानी पड़ेगी हेडिंग और सब हेडिंग, ठीक है। देखो हेडिंग बनानी है कम से कम 3 से 4, कितनी? 3 से 4 हेडिंग बनानी है। हेडिंग होती है, देखो हेडिंग क्या होती है, टाइटल्स होते हैं बेसिकली ये भी एक तरीके से।
हमने एक हेडिंग बना दी सिंपल वाली, ठीक है, यहाँ पे लिख दी। उसके बाद सब हेडिंग होती है पॉइंट बना के, पॉइंट बनाते हैं ना हम लोग जैसे नोट्स बनाते टाइम पे कि ये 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 चीज़ें हैं, तो पॉइंट बनाने हैं, उसको हम कहते हैं सब हेडिंग, ऐसे बनाना है। उसके बाद में फिर से आपको हेडिंग बनानी है एक, फिर सब हेडिंग बनानी है, फिर एक हेडिंग बनानी है, फिर सब हेडिंग बनानी है। एक चीज़ जो यहाँ पे टीचर्स जिस चीज़ के नंबर काट लेते हैं वो भी बता देता हूँ तुमको। हम ये सारा काम कर लेते हैं पूरे नोट्स के दौरान, पूरे Note Making के दौरान कहीं भी सेंटेंस नहीं लिखना। क्या सेंटेंस नहीं लिखना मतलब पूरा सेंटेंस वैसे का वैसे उतार के मत टेप देना तुम, ठीक है, बाकी तुम कुछ भी करते रहो नोट्स में। अब एक चीज और है जो हम काम कर सकते हैं नंबर को या टीचर्स को इंप्रेस करने के लिए या नंबर बढ़वाने के लिए अपने, मतलब बढ़िया चीज होती है, नंबर ज़्यादा आसानी से मिल जाते हैं हमको, वो होता है डिफिकल्ट वर्ड को यहाँ पे लिख दो, यहाँ पे ऐसे लिख दो डिफिकल्ट वर्ड, डिफिकल्ट वर्ड्स, ठीक है, ऐसे लिख दो डिफिकल्ट वर्ड, और नीचे जो है एक अंडरलाइन बना के एक डिब्बा सा बना देना साइड में, ठीक है, जगह रखना उस चीज़ की थोड़ी सी, मतलब पेपर बहुत चौड़ा होता है ना आपका, ऐसे तो है नहीं छोटा सा पेपर होता पतला सा, बहुत लेंथी होता है, तो आपको स्टार्टिंग में हेडिंग से जो डालोगे, टाइटल डालोगे, छोटे छोटे से पॉइंट बनाओगे, लेकिन वो आधे से आगे नहीं जाने चाहिए, पेपर के हाफ से आगे नहीं निकलने चाहिए एक पॉइंट तुम्हारा, ठीक है। अब डिफिकल्ट वर्ड में क्या करना है, जो बड़े बड़े वर्ड है, बड़े बड़े जैसे कॉन्टिन्यूअसली, तो तुम क्या लिख दो उसको सी ओ एन टी कॉन्ट, और फिर उसके आगे एक तीर का निशान लगाओ और फिर लिख दो यहाँ पे कॉन्टिन्यूअसली, पूरा लिख दो, ठीक है। वैसे ही जो है आपको एक और वर्ड यहाँ पे कुछ देखने, ग-, ज्यादा नहीं लिखने, पता लगे दस बीस वर्ड लिख दिए, नहीं, आपको चार पांच ही लिखने हैं ज्यादा से ज्यादा। जैसे एस्थेटिक हो गया तो एस्थेटिक के लिए हम यूज करेंगे एस्थेटिक। अब एक चीज का तुम्हें इसमें ध्यान रखना है साथ में, ये जो कॉन्ट लिखा है हमने कॉन्टिन्यूटी के लिए, कॉन्टिन्यूस जिस कौन सा शब्द था यार वो कहाँ गया, हाँ कॉन्टिन्यूअसली के लिए हमने कॉन्ट लिखा है ना, तो यहाँ पे जब पैसेज में तुम पॉइंट बनाओगे तो वहां पे तुमको कॉन्टिन्यूअसली नहीं लिख देना, फिर, फिर तुमको यूज करना है कॉन्ट, ठीक है, सी ओ एन टी डॉट लगा देनी है। अब वो तुम ऐसा नहीं है कि कॉन्ट के लिए ही तुम कॉन्टिन्यूअसली यूज करोगे, तुम्हारी मर्जी है, सी एन टी बना दो कॉन्टिन्यूअसली, मर्जी है तुम्हारी भाई, तुम्हें खुली छूट मिली हुई है। तीन चार तो ऐसे यहाँ पे पॉइंट्स बनाने हैं छोटे छोटे से डिफिकल्ट वर्ड के, ठीक है, और आपको तीन से कम से कम तीन से चार जो है ऐसे टाइटल्स बनाते हुए छोटे छोटे उनके सब पॉइंट बनाने, इनको हेडिंग कहते हैं, इसको सब हेडिंग, ठीक है, ऐसे जो है बनाने हैं आपको। और ये जो है पॉइंट की बजाय आप ऐसे भी कर सकते हो, जैसे वन टू ऐसे करके भी कर सकते हैं हम लोग, थ्री ऐसे करके भी बना सकते हैं, ठीक है। तो दो कोई सा भी तरीका अपनाओ। लास्ट में लिखना है आपको टाइटल, ठीक है, टाइ-, आपको ऐसे लिखना है पूरा बढ़िया से टाइटल ऑफ द पैसेज, और उसके बाद टाइटल देना है, ठीक है। मैं एक पैसेज ये वाला पहले वाला ही पैसेज आपको सोल्व करके दिखा देता हूँ। सारे पैसेजेस एक जैसे से ही होते हैं, मतलब तरीका एक जैसा होता है, हमें कुछ समझ नहीं आता पैसेज में एट द एंड, ठीक है, मतलब पैसेज में चल किसकी बात रही है, राउंड ऑफ समझ आ जाता है कि क्या बकवास पेल रखी है हमको, क्या बकौट चेप रहे हैं। अब फिलहाल मैं इसको पढ़ता हूं और समझने की कोशिश करता हूं और फिर मैं आपको भी बताता हूं कैसे करना है। देखो, education ought to teach us how, देखो मेरे को ओट का मतलब नहीं पता, अब आप, मैं आपके लेवल पे समझ आ रहा हूं आपको कि आपको नहीं पता, ऐसे वर्डों का नहीं पता ना, टीच वीच ये ऐसे तो समझ में आ जाते हैं ना, ओट वोट जो नहीं आ रहे छोड़ो भाई, कोई टेंशन की बात नहीं है, अब जबरदस्ती नहीं है कि आपको सारा ही टेपना वहां पे। English ought to teach us how to be in love always and what to be in love with.
The great thing of history, history कहाँ से आ गई, है have been done by great lovers, sant, man of science and artist, and the problem of civilization is to give every man a chance to being a sant, a man of science and artist. But this problem cannot be solved unless man desire to make sant a man of the science or artist, and if they were asked to desire that continuously, they must be taught whether it mean to be the these things. Uh, we think of the man of science or artist is if not of the sant as a being with a peculiar gift who exercises more precisely and in excessively perhaps his activity with which we all ought to exercise. It is commonplace belief now the art has embedded away out of the ordin-, ordinary life, out of all the things which we use, and that is practiced no longer by workmen but only a few painters and the sculptors. That has happened because we no longer recognize the aesthetic activity as an activity of the spirit and common to all men. We do not know that when a man makes anything to be the art to make it beautiful and sake of doing the when the man buys anything he taught to demand beauty in it for the sake of their beauty. We think of the beauty if we think of it all as a mere source of the pleasure, and therefore it means to be an ornament added to the things of the which we can pay extra as we choose. But beauty is not an ornament to life or the things made by man, it's essential part of both. ठीक है, अब मैंने पूरा पहरा पढ़ लिया, मेरे को कुछ समझ नहीं आया, <laughs> लिटरली कुछ समझ नहीं आया क्या बकवास छाप रखी है। ठीक है, ऐसा ही हाल होता होगा आपका भी कि भैया कुछ समझ नहीं आया क्या बकवास, हर बार ऐसा ही पैसेज आता है, ऐसा नहीं आता कि जो समझ में आ जाएगा। हर बार ऐसा पैसेज देंगे जिसमें से कुछ भी पल्ले तुम्हारे नहीं पड़ने वाला। मान लो, अभी मान लो, देखो मेरे को वैसे समझ नहीं आया, साफ साफ बता दे रहा हूँ तुमको, मुझे ज्यादा पल्ले नहीं पड़ा कि क्या बकवास छाप रहे हैं लोग, मतलब कभी कुछ बात कर दे रहे हैं, कभी कुछ घुमा फिरा रहे हैं बातों को इधर उधर से, लेकिन हमको एक बात कुल मिला के इसमें समझ आई, क्या वो है एजुकेशन के बारे में बता रहे हैं हमको थोड़ा सा यहाँ पे, है ना, साफ कर देता हूँ थोड़ा सा। अब देखो तुमने पता नहीं सुना कि नहीं सुना जो पढ़ रहा था मैं, अब समझ में नहीं आया मेरे को, मैं साफ बता रहा हूँ मेरे को समझ नहीं आया। अगर मेरे को रैंडमली कुछ भी इंग्लिश चिपका देंगे, ऐसा थोड़ी ना भाई हम विद्वान बन के बैठे हैं, अंग्रेजों की भाषा है हमारी थोड़ी ना। चलो अब देखो हमको राउंड राउंड समझना है बस कि क्या बातें हो रही हैं। इंग्लिश के एजुकेशन के बारे में बात हो रही है, फिर यहाँ पे एक संत जो वर्ड है वो बार बार इस्तेमाल कर रहे हैं कि संत को, संत का कुछ चक्कर चल रहा है इधर गेम में पूरे में इस स्टोरी में। फिर जो है यहाँ पे स्कल्पचर वगैरह की बातें करते हैं कि उनके जो हड्डियाँ वड्डियाँ कुछ होगा सिस्टम इनका। और उसके बाद में जो है यहाँ पे लास्ट में बताते हैं कि ऑर्नामेंट वगैरह आभूषण होते हैं ऑर्नामेंट, तो मेड बाय मैन या इंसानों ने बनाए, बोथ ऑफ द पार्ट। तो अब कुल मिला के हमको क्या करना है, यहाँ पे हमको एक टाइटल देना है पहले तो। टाइटल कैसे देंगे, वो है एजुकेशन हिस्ट्री। मेरे को नहीं पता ना, देखो हम बात कर रहे हैं ऑर्नामेंट, संत बाबाओं की, स्कल्पचर की, यहाँ पे हिस्ट्री वर्ड यूज हो रहा है, है ना, ग्रेट लव, संत, मैन, साइंस, फलाना ढिमक्का, पता नहीं क्या चल रहा है। कुल मिला के हमको कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा। तो आपको मेन सा समझना है कि बात किसकी हो रही है। एजुकेशन हिस्ट्री हम डाल सकते हैं, अब एजुकेशन हिस्ट्री मैंने एक टाइटल डाल दिया, ठीक है। अब जरूरी नहीं है आपके मन में भी यही टाइटल आया होगा, आपके मन में टाइटल आ सकता है कुछ नया, तो आप ये डाल सकते हो कि एशियंट या फिर हिस्टोरिक संत, ऐसे करके डाल दो, हिस्ट्री ऑफ द एजुकेशन या ऐसे करके डाल दो, कितने सारे बना सकते हो तुम, कोई रुकावट नहीं है, कोई रोकने वाला नहीं है। उसके बाद में जो है पढ़ोगे थोड़ा बहुत, जब पढ़ोगे ना लाइन वाइज, अब तुमको बनाना कैसे है, ये तो हमने टाइटल डाल दिया कुछ भी बना के, ठीक है, राउंड ऑफ डालना है, मतलब ऐसा ना हो कि पहरे में हम एजुकेशन की बात करें और तुम लिख रहे हो टाइटल एनवायरनमेंट पोल्यूशन, वो काम मत करना बस तुम, बाकी तुम्हारा title majority of the time सही ही रहेगा, ठीक है। अब उसके बाद में हमको लिखना है, मेन तो मुद्दा यही है कि यार Note Making कैसे करेंगे अब इसकी। तो पहले क्या करना है, पहले लाइन थोड़ा सा पढ़ो, always love and with in love with the great thing of history have been done by great lovers. देखो ये कोमे लगे हुए मिलेंगे, ढूंढने हैं तुमको पैसेज में कोमे कहाँ है, तुमको पल्ले ना पड़े कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब यहाँ पे ग्रेट थिंग ऑफ हिस्ट्री, तो आपको लिखना है ग्रेट थिंग ऑफ हिस्ट्री। अब ये ग्रेट थिंग ऑफ हिस्ट्री, अब ये उसी को तो बता रहे हैं कि ये चीजें ग्रेट थिंग ऑफ हिस्ट्री थी, ग्रेट थिंग ऑफ हिस्ट्री। अब ये लिख दिया, उसके बाद में पॉइंट बनाना है, लवर्स, ग्रेट लवर्स लिख दो, ग्रेट लवर्स, फिर लिख दो संत, फिर लिख दो मैन ऑफ साइंस, यहीं से उठा रहे हैं हम सारे के सारे लाइन वाइज, फिर लिख दो डॉट लगा के आर्टिस्ट, फिर उसके बाद में अगली देखो यहाँ तक का मुद्दा हो गया, problem of civilization is to give every man a chance of being a sant. उसके बाद में अगला टाइटल डाल दो प्रॉब्लम ऑफ सिविलाइजेशन, ठीक है, problem of civilization, civil, civil Z, C V Z कर दो तुम इसको, यानी कि हम सिविलाइजेशन को साइड में लिख रहे हैं डिब्बा बना के, समझ गए ना तुम, सिविलाइजेशन को हम सीवी, सीवी जेड कर रहे हैं, या फिर सीवी कर दो, सिविल कर दो, जो भी तुम इस्तेमाल करना चाहो वो तुम्हारी मर्जी है, ठीक है। डॉट लगानी जरूरी है लास्ट में, समझ में आएगी ये शॉर्ट वाले हैं, ठीक है। अब प्रॉब्लम ऑफ सिविलाइजेशन, अब इसके अंदर क्या है, chance to of being a sant, तो लिख दो पॉइंट बना के, chances of being a sant, chances of a man of science, chances of artist, ऐसे कर दिया। But this problem can not be solved, और एक और पॉइंट बना दो प्रॉब्लम नॉट सॉल्व्ड, है ना, ऐसे कर करके बनाते रहो बस इसको, बस लगे रहो और कम से कम तीन ऐसे ही बनते जाओगे। ऐसा नहीं है, देखो एक काम करना है तुमको, लाइन बस तुमको लाइन नहीं लिखनी, गलती से भी लाइन नहीं लिखनी। अब इस चीज में अब मैं ये नहीं कहता भाई तुम्हारे पांच में से पांच आ जाएंगे, बट चार नंबर तुमको मिल जाएंगे, ठीक है, क्योंकि एक आध नंबर तो टीचर काट ही लेता है, पता नहीं क्यों ही काट लेता है, बट चार नंबर मिल जाते हैं अगर ऐसे करके लिखोगे, ठीक है। अभी हमने दो हेडिंग डाल दी है। अब जरूरी नहीं है कि हर एक पैसेज सेम हो और हर एक पैसेज में तीन से चार हेडिंग बने, आपको बस ऐसे करते चलना है, पैसेज निपटाते चलने हैं, ठीक है। क्या करना है आपको, लिखते चलना है। जैसे मैंने लिख दिया ना, हेडिंग बना दी, सब हेडिंग बना दी, हेडिंग बना दी, सब हेडिंग बना दी, उसके बाद में अगली हेडिंग बनेगी। आपको बस ये ऐसे करते करते पूरा पैसेज निपटा देना है। जोन सी लाइन समझ में नहीं आए उसको छोड़ दो, लाइन को ही छोड़ दो पूरी को, हमें नहीं पल्ले पड़ना, फालतू माथा फोड़ी नहीं करनी, ठीक है।
ऐसे करते हुए चाहे तुम्हारे चार पॉइंट बने, चार हेडिंग बने, चाहे तुम्हारी पाँच बने, चाहे छह हेडिंग बन जाए, बट वो लिखते जाओ बस। और बस समझना तो कुछ है नहीं, समझ में आना नहीं है तुमको। तो देखो कुल मिला के ऐसे हेडिंग बनानी है, एक हेडिंग के अंदर कम से कम तीन से चार सब पॉइंट हो जाने चाहिए तुम्हारे, ठीक है, तीन से चार सब पॉइंट। ऐसे करोगे, इस तरीके से अपना, इस तरीके को अपनाओगे तो आपके नंबर आ जाएंगे Note Making में। और अगर तुम छोटा लिख के आओगे, बहुत कम लिख के आओगे तो गड़बड़ हो जाएगी, और सेंटेंस लिख दिया गलती से भी तुमने तो नंबर कटेंगे ही कटेंगे उस चीज़ के। तो Note Making है, इसमें में आपको सेंटेंस का इस्तेमाल अवॉइड करना है बिल्कुल से, ठीक है, समझ गए ये चीज़ें। इस तरीके से हमें नोट लिखने पड़ेंगे। मैंने यहाँ तक का लिख के दिखाया था आपको, यहाँ तक नहीं का दो हेडिंग बनाई थी। उसके बाद में desire that continuously then must be taught what it mean this thing, मुझे पल्ले नहीं पड़ा, छोड़ दो लाइन को, अगली लाइन पे आओ। We think of the man of science और artist if not sant being a peculiar gift who exercise more preciously and perhaps activity is all taught to exercise. तो एक्सरसाइज वगैरह के बारे में बातें कर रहे हैं अभी हम, है ना। It's common place belief now it art embed away out of the ordinary life. तो ऐसे जो है कुछ कुछ पॉइंट इधर उधर से उठा उठा के बस चिपकाने हैं कोमे, जहाँ पे कोमे मिले ना वहीं पे अटैक कर दो बस तुम, जहाँ कोमे लिखे हुए मिले वो सबसे बेस्ट है। इसमें भी देखो, इसमें भी तुम्हें कहीं ना कहीं कोमे मिलेंगे, जैसे ये वाला, ये वाले है ना, यहाँ पे कोमेज है, कोमा आपको हेल्प करेंगे वो पॉइंट बनाने में। ये देखो सी हाउडल टाइड्स वेव्स इनलैंड है। तो ऐसे जो है कभी कभी आसान भी आ जाते हैं, जरूरी नहीं है हर बार डिफिकल्ट आते हैं। और Note Making में देखना कि कौन से वाला Note Making आसान आ रखा है, मतलब थोड़ा सा एक बार पढ़ लेना। ऐसा नहीं होता, बहुत सारे स्टूडेंट को डर रहता है कि सर हमारे पास मतलब तीन घंटे का टाइम है, हम कर भी पाएंगे पूरे पेपर को या नहीं कर पाएंगे। देखो आपको Note Making पहली बात बता दे रहा हूँ, जिन स्टूडेंट को, कुछ स्टूडेंट तो बहुत स्पीड में लिख देते हैं, कुछ बहुत स्लो लिखते हैं। जिनको स्लो लिखना है वो Note Making अगर अवॉइड करना चाहते हैं लास्ट में ट्राई कर सकते हैं, मतलब टा-, टाइम खोटी करनी है तो लास्ट में कर सकते हैं। सबसे पहले आपको वो लेटर, रिपोर्ट, नोटिस, ग्रामर ये चीज़ें निपटानी है, ठीक है। क्वेश्चन वगैरह जो बुक के पैसेज है वो जो आपको बढ़िया से कर सकते हो पहले उनको निपटाओ, उसके बाद निपटाते रहो इनको। अनसीन पैसेज एमसीक्यू में आएगा आपका, अनसीन पैसेज की टेंशन नहीं लेनी, अनसीन पैसेज बहुत आसान है, ठीक है, मुश्किल पैसेज नहीं आएगा अनसीन वाला, आपको पढ़ना है और पढ़ते पढ़ते आपको आंसर मतलब मैच करने हैं। एमसीक्यू में तो बहुत जल्दी हो जाते हैं आंसर यार, तो इसलिए मैं अनसीन पैसेज की वीडियो तो नहीं बना रहा। बाकी जो है मैंने Note Making की बना दी है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट डरे हुए हैं Note Making से, पता नहीं सर क्या होगा, नंबर कट जाए तो क्या, मतलब कैसे लिखना है। तो ऐसे लिखना है जैसे मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब भले ही आपके चार पॉइंट बने, पाँच पॉइंट बने, छः पॉइंट बने, छः हेडिंग बने, मतलब टाइटल देना है। और देखो चार नंबर का तो मतलब कम से कम चार हेडिंग देनी है तुमको, ठीक है, ये समझ लो। अब हेडिंग का गेम है पूरा यहाँ पे आपका, आपको समझ में आए, देखो किसी को समझ नहीं आता, ऐसा नहीं है कि भैया मेरे को नहीं आ रहा तुमको नहीं आ रहा। हाँ कुछ रटने वाले हैं भाई एक एक वर्ड हमको तो, हम तो अंग्रेजी के विद्वान बनेंगे तो अलग बात है, उनको समझ में आएगा पूरा पैसेज क्या लिखा हुआ है। बट हम जैसे जिनको कुछ मतलब नहीं है इंग्लिश से, बस पास होने के लिए चाहिए, तो वो जो है अपना ऐसे जुगाड़बाजी कर सकते हैं और पास हो सकते हैं, ठीक है ना, इस, इस मतलब इस टॉपिक में हमारे Note Making के में, ठीक है। अब देखो ये दिक्कत होती है यार, हम लास्ट टाइम तक भी हम ग्रेजुएशन भी कर लेते हैं फिर भी हमें इंग्लिश इतनी पल्ले नहीं पड़ती, क्योंकि हमने हमारी प्राइमरी लैंग्वेज नहीं है ना वो, तो वो एक दिक्कत रहती है, तो इस वजह से थोड़ी दिक्कत रहती है हमारी लाइफ में इंग्लिश के रिगार्डिंग। तो अब ये जो है कुछ पैसेजेस दे रखे हैं, देखो कभी कभी देखो भाई क्या रुलाने वाला पैसेज है, यहाँ से देखो, देखो कितना बड़ा पैसेज है भाई, इसमें से तुम कितनी लाइनें तो छोड़ दो भाई, इतना बड़ा कौन लिखेगा, आधा बीच बीच में से छोड़ दो, जहाँ कोमे कोमे दिख रहे हैं वो टेपो और बाकी छोड़ दो। अब ये वाला देखो कितना बड़ा पैसेज है भाई, रिसेंट ईयर में पता नहीं क्या दिमाग में भूसा भर गया इनके, इतने बड़े बड़े पैसेज देने लग गए। देखो क्या पैसेज आ रहे हैं, स्टार्टिंग में बहुत ईजी पैसेज दिया करते थे, आज तो ये देखो ये बीच में आसान वाला दे दिया एग्जाम में। तो ये जो है लास्ट में अभी रिसेंट कुछ ईयर्स में जैसे कोरोना आ रखा था तो छोटे छोटे दे दिए, तो ऐसा चलता रहता है, छोटे आए बड़े आए, तुमको ढूंढना ही है कि जो छोटे वाला हो ना उसको ट्राई कर लेना, कुछ खोपड़ी में घुस भी जाएगा कि क्या बातें हो रही हैं। राउंड ऑफ टाइटल देना है और इस तरीके से तुम पैसे ये जो है क्या होता है Note Making को अटैम्प्ट कर पाओगे और सोल्व कर पाओगे, नंबर आ जाएंगे, ठीक है। अब वो तुम्हारे ऊपर है कि तुम्हें इंग्लिश भी पढ़नी नहीं आ रही तो भाई मैं क्या ही कर सकता हूँ उस चीज़ के लिए। तो आप ट्वेल्थ में आ गए हो यार, इंग्लिश पढ़नी तो सीख लो, समझनी तो दूर की बात है, समझना का तो मैटर ही अलग है अपना। राउंड राउंड समझ जाओ, जो जो चीज़ें समझ आ रही है वो समझ लो, जो नहीं आ रही है छोड़ दो उसको। तो पैसेज में ऐसा होता है। तो ये था हमारा टोटल टॉपिक Note Making का। सारे टॉपिक्स मैंने करा दिए हैं, सारे जो भी ग्रामर वगैरह के जितने भी टॉपिक्स की जरूरत थी, बुक्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर एक चीज़ की वीडियो मैंने अपलोड कर रखी है प्लेलिस्ट के अंदर, तो जाके चेकआउट जरूर कर लेना। जो जो टॉपिक्स की मतलब बनानी थी, जरूरत थी जिनकी, वो सारे टॉपिक्स मैंने करा दिए हैं, ठीक है। टेंस वगैरह भी करा दिए क्योंकि टेंस ईजी रहते हैं, आर्टिकल तो यार ईजी है बिल्कुल, वो तो तुम कर ही लोगे खुद से। तो ये थे हमारे टॉपिक सारे। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।